हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel Anoop study में। मेरे प्रिय छात्रों, ये जो आपका पेपर चल रहा है इसका ये जो है कि आपका अंतिम वीडियो है और शेष वीडियो को आप अभी तक नहीं देख पाए हैं तो नीचे जो है कि सही वीडियो का लिंक दिया गया है, आप जो है कि जाकर वहां से देख सकते हैं या हमारे प्ले लिस्ट में जाइएगा। प्ले लिस्ट में जो है कि प्रत्येक दिन का वीडियो वहाँ पे डेट वाइज करके सेव किया जा रहा है, डेट वाइज करके आपको वीडियो जो है कि वहाँ पे मिलता रहेगा। चलिए बात करते हैं इकतालीस नंबर। यहाँ पर हम लोग शुरू करेंगे इकतालीस से लेकर के जो है पचास तक के प्रश्नों का। इस वीडियो में मैं सोल्यूशन कराऊंगा और शेष वीडियो को आप देख ही चुके होंगे। चलिए देखिए, दे रहा है कि दर्शित चित्र में वृत्त की जीवा क्यू आर का मान होगा। देखिए एक वृत्त बनाया है तो मैं भी एक ग्राफ बना लेता हूं, आपको समझाने के लिए मैं एक बना दे रहा हूं, ठीक ना। ये आपका दे रखा है, यहाँ पर बिंदु P है और ये आपकी एक जीवा है, ठीक है। ये आपका R है, ये आपका क्या है, Q है। यहाँ पर आपका एक केंद्र है और इस केंद्र से इस पर क्या डाला जा रहा है, लंब, यानी O हो गया, ये क्या हो गया, N, ठीक है। और ये आपका दे रखा है, कोई बात नहीं है, ये आपका दे रखा है S। इसमें दिया है क्वेश्चन में दे रखा है पी एस बराबर दिया है बारह और पी क्यू जो है बराबर दिया है क्या, आठ। तो कह रहा है कि क्यू आर का मान बताइए, किसका मान बताना है, क्यू आर, यानी क्यू और आर, यानी इसका जो है कि वैल्यू बताना है कितना होगा। जिसमें से पी एस की वैल्यू दे रखा है बारह, पी एस ये टोटल बारह है, पी क्यू का दे रखा है यहाँ से यहाँ तक क्या है आठ। आप लोगों को पता होगा कि इस टाइप का ग्राफ कभी भी बनता है तो आपका होता है कि पी एस का स्क्वायर बराबर होता है पी आर, या ऐसे कर लीजिए पी क्यू गुणे आपका पी आर, यानी कि इसका जो स्क्वायर होता है, इसका स्क्वायर जो होता है इस पूरी लंबाई के और इसके बाद क्या क्यू पी, यानी कि बाहर वाला जो हिस्सा बचेगा इसके बाद इसके गुणनफल की क्या होता है, बराबर होता है। यानी कि ये आपका एक फार्मूला है, यानी पी एस स्क्वायर बराबर हो जाएगा पी क्यू गुणे पी आर, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, पी एस दे रखा है बारह का स्क्वायर बारह, और पी क्यू कितना दे रखा है, आठ दे रखा है। पी आर, ध्यान दीजिए पी और आर यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है दो खंडों में टूटी हुई है, यानी कि एक को कहते हैं क्यू आर, यानी ये हिस्सा आपका क्यू आर है और दूसरा क्या है पी क्यू है। आप पी क्यू जब हो गया तो क्या पी क्यू का वैल्यू दे रखा है कितना, आठ, कोई बात नहीं रख लें, यह हो जाएगा एक सौ चौवालीस हो जाएगा बराबर आठ कोष्टक में हो जाएगा क्यू आर प्लस आठ। अब इससे कटाएंगे तो यह कितना हो जाएगा आपका अठारह होगा, यह हो जाएगा क्यू आर प्लस आठ, आठ को इधर भेज दीजिए तो यहाँ से आपका हो जाएगा मेरे प्रिय छात्रों क्यू आर बराबर हो जाएगा अठारह माइनस कितना हो जाएगा आठ, और यहाँ से आपका क्यू आर बराबर हो जाएगा मेरे प्रिय छात्रों कितना दस। जो आपसे पूछ रहा था ना, क्या रहा था कि क्या क्यू आर का मान होगा, तो क्यू आर का जो मान होगा ये जो हिस्सा इतना है आप कितना हुआ दस। उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों सभी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप समझ में आ गई होगी, ठीक है। चलिए तो हम लोग ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर जो है डी करेक्ट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर क्या है, डी आपका करेक्ट। इतना कंफर्म हुआ। चलिए इसके बाद हम लोग चलते हैं जो है कि बयालीस नंबर क्वेश्चन पे। इतना समझ में आया। इसके बाद देखिए बयालीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सिर्फ आपको परिभाषा याद होनी चाहिए, ठीक ना। देखिए बयालीस नंबर क्वेश्चन कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, आपको स्क्रीन पे दिख भी रहा होगा। करें किसी समांतर चतुर्भुज के विकर्ण समान लंबाई के और परस्पर लंब। देखिए किसी कोई भी यदि समांतर चतुर्भुज हो, यदि उसके विकर्ण समान होते हैं, उसके विकर्ण क्या हो, समान हो और परस्पर लंब की स्थिति में होते हैं, तो यानी कि ये जो आपका ऐसे बनता है, तब कैसे ऐसे बनता है, इसमें विकर्ण जो है आपके बराबर यदि हो, विकर्ण की लंबाई क्या हो, बराबर, यानी कि ये विकर्ण इस विकर्ण के बराबर हो और एक दूसरे के लंब जब होता है तो इस समय बनता है क्या, वर्ग। इस समय क्या बनता है, वर्ग बनता है, क्योंकि यदि 90 डिग्री पर हो और उनके विकर्ण यदि बराबर हो और एक दूसरे के वो लंब भी हो तो वह आपका होता है क्या, वर्ग। क्या होता है, वर्ग होता है। आप तो आपको तो ये पता होगा, यानी कि ये कैसा निर्माण करेगा, वह होगा, यानी कि वह समलंब होगा या वर्ग होगा, समचतुर्भुज होगा और क्या आयत होगा। तो यानी कि जो वर्ग एक ऐसा है ना जिसमें विकर्ण की लंबाई क्या होती है, बराबर होती है, और वह नब्बे डिग्री की। देखिए ध्यान दीजिएगा, विकर्ण की लंबाई बराबर भी हो और वह कितने का हो, नब्बे डिग्री का हो। कितने का हो, नब्बे डिग्री का हो, यानी कि एक दूसरे के जो ये लंब है वह नाइन्टी डिग्री के जब बनाते हैं और विकर्ण यदि बराबर होता है तो उस समय बनता है क्या, वर्ग। कंफर्म है। तो हम लोग का जो है कि ऑप्शन नंबर जो है बी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है मेरे प्रिय छात्रों, बी, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है आपका बी करेक्ट है। इतना समझ में आया अच्छी तरह से। चलिए इसके बाद हम लोग ये तो सॉल्यूशन कर चुके हैं, तिरालीस नंबर का, बयालीस नंबर का हो गया। अब जरा समझ लीजिए तिरालीस नंबर का, ठीक है। अब तिरालीस नंबर का क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। करे एक समांतर चतुर्भुज के आधार संगत शीर्षलंब से चार गुना है, यदि समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, देखिए समांतर चतुर्भुज है तो समांतर चतुर्भुज आप लोग ऐसे बना लेंगे, समझाने के लिए मैं बना दे रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो फार्मूले के अनुसार हम लोग कर दें। अब ये एक दूसरे क्या है, यहाँ लंब है, ठीक, तो यह मान लीजिए यह समांतर एक चतुर्भुज हो गया। अब ये लंब हो गया, कह रहे कि लंब का आधार यानी कि समांतर चतुर्भुज का जो आधार, ये जो आपका हिस्सा यहाँ से यहाँ तक है, यानी कि ये यहाँ से यहाँ तक जो नीचे वाला हिस्सा है, करें लंब का चार गुना है, तो लंब मान लेते हैं एक्स है तो चार गुना का कितना हो जाएगा, चार एक्स हो जाएगा ना, चार गुना कितना, चार एक्स हो जाएगा। अगर इसका जो क्षेत्रफल है ना, क्षेत्रफल दे रहा है कितना, चौंसठ दे रखा है, कितना, चौंसठ। तो आपको पता होगा कि समांतर चतुर्भुज का क्या, समांतर चतुर्भुज, हाँ पता होगा कि समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल का फार्मूला होता है आधार और गुणे क्या, ऊंचाई, यानी कि ऊंचाई गुणे आधार या आधार गुणे ऊंचाई। तो आपका क्षेत्रफल दिया है चौंसठ, आधार है चार एक्स, ऊंचाई है कितना, एक्स।
तो कटा दीजिए, चार एकम चार हो जाएगा और चार छके चौबीस, अब बराबर हो जाएगा एक्स एक्स में एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ से जब इसका वर्गमूल लेंगे, स्क्वायर हटाएंगे तो ये अंडर रूट में जाएगा, तो यानी कि यह अंडर रूट में जब जाएगा तो अंडर रूट में कितना हो जाएगा सोलह, यानी कि एक्स बराबर सोलह, कड़ी में सोलह हुआ, एक्स बराबर कितना हो जाएगा जब यक्स का मान चार, यानी कि जब आ लंब जो चार है, लंब जो है कितना है चार, लंब तो चार हो गया, अगर आधार लंब का चार गुना है तो चार चौको सोलह, यानी कि आधार कितना हो जाएगा आपका सोलह हो जाएगा, चार गुणे एक्स होगा यानी चार चौको सोलह। तो हम लोग ऑप्शन की बात कर लें मेरे प्रिय छात्रों, तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट, ऑप्शन नंबर क्या है सी आपका करेक्ट है, सोलह सेमी, ठीक है। तभी तो यदि आपका यह चार का हो तो चार चौको सोलह होगा कि नहीं होगा, आधार सोलह हो जाएगा, और सोलह चौके चौंसठ, इनका आपस में मल्टीप्लाई करें तो आपका चौंसठ आना चाहिए। कंफर्म है। चलिए उम्मीद होगी ये आपको अच्छी तरह से ये भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं चौवालीस नंबर का, बहुत सिंपल क्वेश्चन आ रहा है चौवालीस नंबर, आप फटाक से आंसर बता दे सकते हैं, ज़्यादा सोल्यूशन भी नहीं करना है, ठीक है। देखिए अब हम बात करते हैं चौवालीस नंबर के क्वेश्चन की तरफ। तो चौवालीस नंबर क्या है, एक वृत्त के व्यास, मैं ग्राफ बनाकर समझा देता हूँ भाई, ठीक है, नहीं तो हम लोग डायरेक्ट भी कर ले कर सकते हैं। एक वृत्त है, ये जो आपका व्यास है, वृत्त का क्या है व्यास, कोई दिक्कत नहीं है। करेगी निर्देशांक आपका दिया है, एगो दिया है दो कामा दस और दूसरा का दिया है क्या बारह कामा चार दिया, और करे केंद्र का निर्देशांक, तो केंद्र का निर्देशांक क्या, यानी कि इसका इसका यदि केंद्र निकालेंगे तो मध्य बिंदु होगा, और मध्य बिंदु का निर्देशांक आपको पता होगा कि यह आपका एक्स वन होता है, ये वाई वन होता है, ये एक्स टू होता है और क्या वाई टू। इनको इनको जोड़िए दो से भाग, इनको इनको जोड़िए दो से भाग, यानी कि माइनस बारह प्लस बारह, सॉरी माइनस दो प्लस बारह बटा में दो, तो बारह में से दो घटा दस बटा में दो, यानी कि दो पाँचे दस, पाँच हो गया। इनको इनको जोड़िए दो से भाग कर दीजिए। मध्य बिंदु को हम बताए थे आपको, बिल्कुल क्लियर कर दिए थे कि कैसे आप लगाएंगे, यानी कि इसका मध्य दो बिंदु दिया हो उनका मध्य बिंदु निकालना हो तो यदि अनुपात यानी अंतर विभाजन करता है, वाई विभाजन करता है, सब कुछ हम लोग पढ़ चुके हैं, फार्मूला भी आपको मैं बताया हूँ। तो ये आपका हो जाएगा कितना हो जाएगा छः हो जाएगा बटा में दो, दो तीन छः, यानी कि जो आपका केंद्र का निर्देशांक होगा मेरे प्रिय छात्रों पाँच और कितना होगा तीन। ये रहा आपका आंसर। और हम लोग मिला लेते हैं भाई ऑप्शन कौन सा मिल रहा है, ऑप्शन जो है हम लोग का ए मिल रहा है पाँच और तीन, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है, कंफर्म। ये तो आपको अच्छी तरह अच्छी तरह से सभी चीज़ें समझ में आ रही हैं, ठीक है। अब जरा समझिएगा, ये तो आपका चौवालीस नंबर रहा, अब बढ़ते हैं पैंतालीस नंबर की तरफ।
बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन आया, पैंतालीस नंबर, जो आपका कह रहा है कि अनुपात विभाजित कर रहा है ना, बस कुछ नहीं करना है, बस फार्मूला आपको पता होना, तुरंत आप फटाक से लगा लेंगे, ठीक ना। देखिए तो जब आप यक्स अक्ष को विभाग, ये क्या कर रहे हैं, अनुपात दिया है, ध्यान दीजिएगा मैं ग्राफ भी बना दे रहा हूँ। यह आपका एक बिंदु आठ हो जाएगा और ये पाँच हो जाएगा, दूसरा बिंदु हो जाएगा माइनस तीन और क्या माइनस सात। करेगी अनुपात जिसमें बिंदु इतना और इतना से खींचा गया रेखाखंड एक्स अक्ष से विभाजित। ध्यान दीजिएगा, कोई भी रेखा यदि एक्स अक्ष पे काटती है तो y बराबर क्या होता है, जीरो। जब एक्स अक्ष को काटेगी, एक्स अक्ष को काटने पर y बराबर क्या होता है, जीरो, और y अक्ष को काटने पर x बराबर क्या होता है, जीरो। यदि कोई भी रेखा x अक्ष पे काटती है तो y बराबर जीरो होता है और y अक्ष पे काटती है तो x बराबर क्या होता है, जीरो। तो ये आपको प्रश्न में दे रखा है कि ये x अक्ष पे काट रही है, इसका मतलब कि y बराबर क्या होगा, जीरो होगा। आइए कर मान लीजिए कि यहाँ पर यह बिंदु है, यह m1 हो गया, ये क्या हो गया, m2 हो गया। आपको पता ही होगा ये जो बिंदु होता है x और क्या होता है, y। जब x अक्ष पे काट रही है तो y बराबर जीरो। अंत विभाजन किया y विभाजन यानी अंत विभाजन लगा दीजिए फार्मूला। दो फार्मूला होता है, एक y विभाजन होता है, एक अंत विभाजन होता है, ठीक ना। यानी कि y विभाजन वाला लगा दीजिए, जो आपको प्लस वाला जो होता है, यानी कि यह हो जाएगा m one y two plus M one Y two plus M two Y one बटा में क्या, M one plus M two. यह तो अंत विभाजन के, ऐसा समझ लीजिए अंत विभाजन के लिए, ठीक ना। ये किसके लिए, अंत विभाजन के लिए है। तो कह रहा है कि हाँ एक्स अक्ष से, से विभाजित होगा, यानी कि अनुपात आपसे पूछ रहा है, तो y का मान जीरो हो जाएगा। ये आपका एक्स वन हो गया, वाई वन हो गया, ये आपका एक्स टू हो गया और क्या हो गया, वाई टू। तो अब देखिए वाई टू का मान माइनस सात है, तो माइनस सात यम हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा माइनस सात यम वन हो जाएगा, प्लस वाई वन का मान कितना है मेरे प्रिय छात्रों, पाँच है, तो पाँच एम टू हो जाएगा, बटा में M one plus M two का तो पता ही नहीं है। तिर्यक जब आप गुणा कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा माइनस सात एम वन हो जाएगा प्लस फाइव एम टू हो जाएगा, बराबर आपका जीरो हुआ ना। सात वाले को उधर भेज दीजिए तो फाइव एम टू बराबर हो जाएगा सात एम वन, और एम वन बटा में एम टू निकालना है ना, तो ये आपका हो जाएगा पाँच बटा में सात, यानी इसका गुणांक इसका बटा लगाइए, इसका गुणांक इसका बटा लगाइए, यह हो जाएगा एम वन बटा में क्या एम टू। यानी कि जो अनुपात की हम लोग बात करें तो एम वन संबंध एम टू जो है बराबर पाँच संबंध किसके सात, जो अनुपात होगा पाँच संबंध कितने का होगा मेरे प्रिय छात्रों, सात का होगा, ठीक है। तो ऑप्शन की हम लोग बात कर लें, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट मिल रहा है, पाँच संबंध है सात।
ये तो अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ये आपका फार्मूला रहा है, इस फार्मूले को आप लोग याद रखिए। कभी भी देखिए माइनस वाला जो होता है ना, यहाँ पर कभी कभी माइनस भी होता है, तो माइनस वाला ज़्यादा तौर से उपयोग नहीं, हमेशा जो है प्लस वाला है। और हाँ, ये नहीं कि आंसर आपका गलत हो जाएगा, आंसर आपका सेम आएगा, ये नहीं कि आपका गलत हो जाएगा, ठीक ना, आंसर सेम आएगा, वाई बराबर से आप लगा लेंगे। कन्फर्म है, अच्छी तरह समझ में आ गया होगा आपको। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका जो है कि आ, नहीं यहाँ पर प्लस है ना, आ, यहाँ प्लस, तो अंतः विभाजन इतना तो समझ में आया। अब देखिए मैं क्लियर कर देता हूँ, ये आपका अंतः विभाजन वाला है। जब यहाँ पर आप प्लस लगाएंगे ना तो आपका होता है अंतः विभाजन से, और यदि माइनस लगा देते थे ले, लगा देते हैं तो वही क्या हो जाता है, वाई विभाजन। और हाँ, एक बात याद रखिएगा, जब आपका ना वाई विभाजन करता है तभी आप माइनस वाला लगाइएगा, यदि वाई विभाजन नहीं करता है और ना ही अंतः विभाजन करता है तो हमेशा आप लगाएंगे क्या, अंतः विभाजन का फार्मूला, ठीक है। यानी कि ये कौन सा फार्मूला, किसका फार्मूला है, अंतः विभाजन का। यदि यहाँ पर माइनस कर देते हैं तो वह किसका हो जाएगा, वाई विभाजन का हो जाएगा। तो हमेशा जो है कि आप लगाइएगा अंतः विभाजन, जब आपका क्वेश्चन में कहता है कि वाई विभाजन कर रहा है तभी आप लगाइएगा माइनस वाला। यदि वाई विभाजन और अंतः विभाजन दोनों में से कोई भी नहीं कर रहा है तो हमेशा आप अंतः विभाजन लगाएंगे, और अंतः विभाजन पूछता है तो अंतः विभाजन तो वाला तो लगाएंगे ही, यदि वाई विभाजन पूछता है तो वाई विभाजन लगाएंगे। ये नहीं कि अंतः विभाजन पूछ नहीं रहा है, नहीं वाई विभाजन पूछ रहा है तो आप वाई विभाजन का लगा देंगे तो मिस्टेक हो जाएगी, गलत हो जाता है, उसका आंसर सही आपका आएगा नहीं, ठीक है। तो उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, कंफर्म है। चलिए इसके बाद मैं लेकर आपको चलता हूँ प्रश्न नंबर जो है आपका, इसका आंसर एक करेक्ट था, इसमें ज़्यादा समय लगा। प्रश्न नंबर छियालीस की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। तो ये अंतर विभाजन वाई विभाजन याद रखिए कब आप लगाएंगे, ठीक ना। इसमें अंतर विभाजन वाई विभाजन कुछ नहीं दे रहा था तो आप अंतर विभाजन वाला लगाएंगे। कौन सा अंतर विभाजन वाला? जब देखिए ऐसे समझ लीजिए ना कि, कि जब आपका वाई विभाजन कहता है, वाई विभाजन पर काटती है रेखा, तो आप तभी लगाइएगा माइनस वाला, नहीं अन्यथा हमेशा आप प्लस वाला, ठीक है। छियालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, छियालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बिंदु दिया है, दो बिंदु दिया है आपका, P बराबर दे रखा है, ये Q है, ठीक है। बिंदु P का मान दिया है टू माइनस वन, इसके बाद Q वाला मान दिया है K और वन, और इनके बीच की टोटल दूरी दे रखा है मेरे प्रिय छात्रों टू अंडर रूट टू। आपको पता होगा कि बीच की दूरी बराबर क्या होता है, अंडर रूट में x one minus x two का होल स्क्वायर या x two minus x one का होल स्क्वायर प्लस होता है y two minus y one का होल स्क्वायर या y one minus y two का क्या होल स्क्वायर, ठीक है। तो दूरी का फार्मूला का सूत्र क्या होता है मैं लिख देता हूँ पहले। दूरी बराबर होता है अंडर रूट में x one minus x two का क्या whole square plus Y one minus Y two का क्या होल स्क्वायर, ये तो आपको पता होगा। तो ये एक्स वन है, वाई वन है, ये एक्स टू है और क्या है वाई टू। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। दूरी दे रखा है दो अंडर रूट दो, ठीक है, ध्यान दीजिएगा ये दो अंडर रूट दो हो गया, पहले लिख लीजिए, इसके बाद समझ में आपको अच्छी तरह से। एक्स वन का है कितना है दो, माइनस एक्स टू कितना है के का स्क्वायर प्लस वाई वन क्या क्या है माइनस वन और माइनस वाई टू कितना है वन का स्क्वायर। कन्फर्म है भाई। चलिए दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो यह हो जाएगा दो दूनी के चार गुणे दो हो जाएगा और ये करनी हट जाएगी, दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो यह हो जाएगा टू माइनस के का स्क्वायर होगा। इतना कन्फर्म हो आप लोग, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। इसके बाद प्लस वन वन टू हो जाएगा, टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से हो जाएगा चार दूनी के आठ, चार को इधर भेजिए आठ और ये चार प्लस में इधर आएगा तो माइनस चार हो जाएगा, टू माइनस के का क्या हो जाएगा स्क्वायर हो जाएगा, घटा दीजिए तो ये हो जाएगा चार बराबर हो जाएगा टू माइनस के का क्या स्क्वायर। यहाँ पर आ जाता है मेरे प्रिय छात्रों टू माइनस के का क्या स्क्वायर बराबर हो जाएगा चार, तो टू माइनस के बराबर हो जाएगा ये अंडर ये स्क्वायर है, स्क्वायर आप यहाँ से हटाएंगे तो ये करणी में जाएगा, करणी का मतलब वर्गमूल और चार का वर्गमूल हो जाएगा दो, चार का वर्गमूल दो। आज जब भी आप वर्गमूल निकालते हैं प्लस और माइनस लगता है, तो दो को इधर भेज देंगे तो ये प्लस माइनस लग गया तो एक बार प्लस ले लीजिए, नहीं है तो ये हो जाएगा टू माइनस के बराबर हो जाएगा टू, तो यह हो जाएगा के बराबर हो जाएगा टू माइनस टू, यानी कि यह के बराबर हो जाएगा कितना जीरो, के का मान जीरो जो कट हुआ जो कि ऑप्शन में नहीं है। अब इसके बाद माइनस चिन्ह लेंगे यदि हम लोग तो माइनस चिन्ह लेंगे तो यह हो जाएगा टू माइनस के बराबर हो जाएगा माइनस टू, तो माइनस के बराबर हो जाएगा उधर भेजिएगा तो माइनस टू माइनस टू यानी के बराबर हो जाएगा यह हो जाएगा फोर, माइनस माइनस कट गया के बराबर क्या हो जाएगा, के के दो वैल्यू हैं, एक तो जीरो है एक तो कितना है चार, लेकिन आप सनावा में जो है कि जीरो नहीं दिया है तो आपका सिर्फ चार ही दिया है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्या करेक्ट हो जाएगा मेरे प्रिय छात्रों, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया ना। चलिए तो ये छियालीस नंबर रहा। सैंतालीस नंबर के, के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर देखिए संरेख, आपको पता होगा कि जब तीन बिंदु दिए गए हैं वह तीनों संरेख तभी होते हैं जब इनका क्षेत्रफल यदि जीरो के बराबर हो तो यह तीनों बिंदु कैसे होते हैं, संरेख होते हैं। तो संरेख दिया है तो इसका मतलब इसका क्षेत्रफल कितना होगा, जीरो होगा, होगा ना। तो बस मैं फार्मूला रख करके आपको जो है कि बता देता हूँ कैसे आप सोल्यूशन करेंगे, मैं सोल्यूशन भी करा देता हूँ। चलिए तो ये छियालीस नंबर रहा। सैंतालीस नंबर पे बढ़िए भाई, सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन। तो यहाँ पर जो है कि मैं फार्मूला रख दिया हूँ। ये त्रिभुज के तीनों बिंदु, तीनों जो बिंदु दिए गए हैं और ये संरेख तभी होते हैं जब इनका क्षेत्रफल हम निकालते हैं और जीरो आता है तो संरेख कहलाता है। आप पहले से संरेख दिया हुआ है तो इसका मतलब क्षेत्रफल जीरो होगा। और कह रहा है कि के का मान बताइएगा, किसका मान, के का। तो मेरे प्रिय छात्रों, मैं इसमें जो है कि सैंतालीस नंबर का सोल्यूशन मैं कर दे रहा हूँ और जो है अड़तालीस नंबर को आप करके बताइएगा कि आपका आंसर कितना आ रहा है, ठीक ना। लेकिन मैं पहले सैंतालीस नंबर कर देता हूँ, इसके बाद आपको बता दूंगा कैसे आप लोग हल करेंगे, ठीक है। चलिए, तो सैंतालीस नंबर का बिंदु दिया है भाई, वन दिया है और इसके बाद फोर दिया है पहला, दूसरा दिया है तीन और माइनस दो दिया है, चौथा दिया है के और कितना वन, ये ना दे रखा है। तीनों बिंदु संरेख तभी होते हैं जब इनका क्षेत्रफल कितना हो, शून्य। तो चलिए मैं सोल्यूशन करके दिखा देता हूँ आपका कौन सा आंसर सही है। तो ध्यान दीजिएगा, बराबर जीरो के ये तो ये तो आपका प्रतिबंध हुआ ना, तीनों बिंदु, तीनों बिंदु संरेख तभी होते हैं जब क्षेत्रफल कितना हो, जीरो हो। तो ये दो है तो दो से इस जीरो मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो होगा, छोड़ दीजिए इसका दो। अब यहाँ पर रख दीजिए आप लोग यक्स वन, तो यक्स वन वन हो जाएगा कोष्टक में, वाई टू कितना है minus two, minus Y three कितना है वन, प्लस एक्स टू कितना है तीन कोष्टक में, वाई थ्री कितना है वन माइनस वाई वन कितना है फोर, प्लस एक्स थ्री का वैल्यू के हो जाएगा, वाई वन कितना है आपका चार है, माइनस वाई टू कितना है माइनस टू है वाई टू, पहले से माइनस मौजूद है, माइनस माइनस प्लस बराबर कितना हो जाएगा जीरो। आप बाटा में है दो होगा ना, दो से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो में तिरिक तक जीरो हो जाएगा, छोड़ दीजिए उसको, कोई दिक्कत नहीं। दो गो एक गो माइनस तीन गो माइनस तीन में से एक माइनस तीन, यानी कि माइनस तीन से एक में गुणा माइनस तीन प्लस यहाँ पर आइए चार में से एक घटा माइनस तीन, अब माइनस तीन से तीन में गुणा करेंगे तो माइनस तीन तो लिखे नौ प्लस यहाँ पर आइए चार दो छः, छः से के में क्या हो जाएगा छः के बराबर जीरो। अब देखिए नौ और तीन कितना हो जाएगा बारह, माइनस बारह होगा, उधर भेजेंगे तो प्लस बारह, यानी के बराबर हो जाएगा बारह, छः दूनी के बारह, के बराबर कितना हो जाएगा, ये आपका आंसर हुआ। ये क्या हुआ आपका आंसर फाइंड हुआ। उम्मीद होगी फ्रेंड्स कि ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है। और सैंतालीस नंबर का हम लोग आंसर की बात करें तो आंसर नंबर दो, आंसर जो है कि आपका डी करेक्ट है। आंसर कौन सा करेक्ट है आपका, डी आंसर करेक्ट है। इतना तो आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग लेकर चलते हैं आपको जो है, और हाँ देखिएगा आंसर सही है गलत है कैसे करेंगे। ये आपका कितना हो रहा था, कितना हो रहा था नौ तीन माइनस बारह हो रहा था, आप प्लस दो आया है आंसर, दो छक्के बारह, बारह में से बारह घटा जीरो आ जाएगा ना, यानी कि आंसर आपका करेक्ट है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही है, ठीक है। और हाँ इसमें क्या दे रहा है अड़तालीस नंबर में मैं लिख दे रहा हूँ, आप लोग कैसे हल करेंगे, फटाक से हल कर लेंगे।
दे रखा है क्षेत्रफल निकाल लिए, यानी त्रिभुज का क्षेत्रफल अड़तालीस नंबर में दे रहा है, तो बस कुछ नहीं करना है, आप सभी इसको हटाइए, यहाँ से जीरो हटाइए क्योंकि संरेख दिया रहेगा तो जीरो के बराबर लेंगे। अब ये क्षेत्रफल का फार्मूला हो गया, आ, इसी क्षेत्रफल में बस आपको क्या कर देना है, रख देना है, रख करके हल कर देंगे, आज जितना आएगा आंसर वही आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए जितना मान आएगा मैंने वही आपका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं भाई अड़तालीस नंबर का। देखिए अड़तालीस नंबर बस आप लोग तुरंत हल कर लेंगे, हल करके कमेंट द्वारा बताइएगा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। चलिए मैं रख देता हूँ, दे रखा है अड़तालीस नंबर में कि आपका एगो बिंदु दिया है ए कामा दिया है C plus A, C plus A, ठीक है। दूसरा बिंदु दिया है ए कामा सी, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा बिंदु दिया है माइनस ए दिया है और आपका दिया है सी माइनस ए। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ये तो वैल्यू दे रखा है, सही है, आप लोग जो है क्वेश्चन सब थोड़ा स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मिला लेंगे कहीं गलत ना हो। अब देखिएगा ये जो आपका फार्मूला है त्रिभुज के क्षेत्रफल का, ये आपका एक्स वन का वैल्यू ये हो गया, ये आपका वाई वन का वैल्यू हो गया, ये एक्स टू हो गया, ये वाई टू हो गया, और ये एक्स थ्री हो गया, और ये क्या हो गया, वाई थ्री हो गया। बस इसमें रख करके हल कर देंगे। आ, हल करने के बाद जितना आपका आएगा वही आपका हो जाएगा क्या, आंसर। ठीक है, तो मैं आंसर भी आपको बता देता हूँ कौन सा आंसर करेक्ट है। आपका आंसर है ए स्क्वायर। आपका आंसर आना चाहिए कितना, ए स्क्वायर। कितना आना चाहिए, ए स्क्वायर, जो कि आपका डी करेक्ट होना चाहिए। कौन सा करेक्ट होना चाहिए मेरे प्रिय छात्रों, डी आपका करेक्ट होना चाहिए। अड़तालीस नंबर का डी आपका करेक्ट होना चाहिए, ए का स्क्वायर आपका आना चाहिए। कंफर्म है? तो ये आपका इतना आता है तो आपका प्रोसेस सही है, अन्यथा आपका प्रोसेस क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, आ, कोई भी आपका क्षेत्रफल होता है तो कभी क्षेत्रफल जो है माइनस में आता नहीं है। यदि क्षेत्रफल माइनस में आता है तो माइनस वाला छोड़ दीजिएगा, सिर्फ किस में ले लीजिएगा, प्लस में। ठीक है, कंफर्म हो? तो उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों, जो भी मैं इस वीडियो में क्वेश्चन का सोल्यूशन कराया हूँ आपको अच्छी तरह से स्टेप बाय स्टेप समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं इसके बाद जो है उनचास, ये अड़तालीस रहा ना, अब हम आपको लेकर चलते हैं उनचास नंबर की तरफ। उनचास नंबर की तरफ चलिएगा। उनचास नंबर का क्वेश्चन क्या है, चलिए देखिएगा, दे रखा है तो देखिएगा उनचास नंबर बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। कह रहा है कि एक संख्या में उसका एक बटा में चार भाग जोड़ने पर संख्या प्राप्त होती है, वह संख्या बहुत सिंपल संख्या है। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि एगो कोई संख्या है, एगो कोई संख्या है जिसका एक बटा में चार, तो मान लेते हैं संख्या वह यक्स है, आ इस संख्या का एक बटा में चार यानी यक्स बटा में कितना हो जाएगा, चार बराबर कितना है पचहत्तर, चार एकम चार, चार एक पाँच, यानी पाँच यक्स बटा में कितना चार बराबर कितना हो जाएगा पचहत्तर हुआ कि नहीं। अब जो है मल्टीप्लाई कर दीजिए, नहीं तो कटा दीजिए, यह हो जाएगा पाँच एकम पाँच हो जाएगा, आ पाँच पच्चीस पच्चीस, और यह हो जाएगा आपका पंद्रह चौके साठ, यानी कि वह संख्या कितनी है साठ होगी, यानी कि वह संख्या साठ है जिसका एक बटा में चार जो है साठ में जोड़ने पर आपका आ रहा है कितना पचहत्तर। ऑप्शन से भी आप लोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। साठ था ना, बी आपका ऑप्शन दिया है, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। ऑप्शन से देख लीजिए कैसे करना है, पचास हो जाएगा, इसके बाद सी ऑप्शन दिया है तीस, डी ऑप्शन दिया है कितना बीस। तो कह रहा है कि इसमें से ये कौन संख्या है जिसका एक बटा में चार उसमें जोड़ देने पर आपका जो है पचहत्तर हो जाता है। इसमें एक बटा में चार ना, तो चार से साठ को डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा पंद्रह चौको साठ, पंद्रह होगा। और क्या पंद्रह में करेगी इस संख्या का एक चौथाई ना, यानी एक बटा में चार भाग जोड़ने पर उस संख्या का, तो चार से पहले भाग दीजिए पंद्रह हुआ, आ इसी में साठ में पंद्रह जोड़िए तो कितना पचहत्तर हो रहा है, पचहत्तर हो गया। ऑप्शन नंबर ए। इसमें चार से भाग दीजिए, चार से यदि भाग देंगे तो यह हो जाएगा कितना, चार एकम चार हो जाएगा, और चार दूनी का यानी कि पॉइंट में होगा, नहीं कटेगा, तो ये कैंसिल होगा, पॉइंट में कभी आएगा नहीं। ये आपका ये आ, ये आपका चार है, चार से भाग देंगे तो चार एकम चार हो जाएगा, नहीं चार सत्ते अट्ठाईस, चार आठ है बत्तीस, ये भी नहीं कटेगा, पूरा पॉइंट में आएगा। चार पच्चीस बीस पाँच, क्या बीस में पाँच जोड़ने पर आपका आ जाएगा पचहत्तर, कैंसिल, यानी कि ये ऑप्शन आपका इनकरेक्ट, अब बाकी ये आपका सही। आ ये नहीं है तो आप इससे फटाक से कर लीजिएगा, इससे तो ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं होगा। जब तक इसमें गुणा भाग करेंगे आप तब तक आप इससे सोल्यूशन फटाक से कर सकते हैं, ठीक ना। तो आप इसी से कीजिएगा, थोड़ा वो ईजी है, ठीक ना, ज़्यादा गुणा भाग नहीं इसमें तो इसमें फिर भाग देना पड़ेगा, फिर जोड़ना पड़ेगा, फिर भाग देना, फिर तो जब तक इसको करेंगे ना तब तक उसी से कर लेंगे। तो ऑप्शन से मत कीजिएगा, सिर्फ ऐसे ही आप फटाक से करेंगे, ठीक ना। और ऑप्शन आपको ईजी है तो पहले ऑप्शन में चार से भाग दे दीजिएगा, और उसी ऑप्शन में जितना आएगा भाग देने का जितना आएगा उसी में जोड़िएगा, देखिए पचहत्तर आ रहा है, जो आपका मिलेगा वही आपका करेक्ट होगा। तो ये आपका उनचास रहा। चलते हैं अंतिम प्रश्न की तरफ। इस वीडियो का ये अंतिम क्वेश्चन है, और हाँ वास्तव में अभी तक का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो जाते जाते एक लाइक वीडियो को जरूर करके जाइएगा, साथ में जो है कि बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी हम लोग आपके लिए ऐसी वीडियो अपलोड करें तो समय से नोटिफिकेशन पहुंचता रहे, ठीक है ना मेरे प्रिय छात्रों। चलिए इसका सोल्यूशन आप फटाक से कर सकते हैं। साइन दिया है 180, इसके बाद दिया है माइनस थीटा दे रखा है, और प्लस दे रखा है, साइन दे रखा है, 180 दे रखा है और प्लस थीटा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, आप लोग तुरंत फटाक से हल कर सकते हैं मेरे प्रिय छात्रों। देखिए हल करा दे रहा हूँ, साइन हो जाएगा। देखिए इसको हल करने से पहले ना आपको टर्निंग आना चाहिए, टर्निंग और नो टर्निंग चतुर्थांश आपको तो पहले पता होना चाहिए। जब हम त्रिकोणमिति आपको पढ़ाए थे तो उसमें बेसिक लेवल से आपको हमेशा कभी भी जो है कि त्रिकोणमिति में पढ़ाता हूँ किसी भी क्लास का, तो पहले बेसिक लेवल से बिल्कुल बता देता हूँ ताकि आपको आगे चलें तो हम आपको जो है कि दिक्कत ना हो कोई भी प्रश्न का सोल्यूशन करने में। तो पहले इसका देखिए, इसकी नो टर्निंग और टर्निंग जानने के लिए सबसे पहले आपको चतुर्थांश को पढ़ना पड़ेगा, तभी आपको समझ में आएगा। और आप पढ़े होंगे तो आपको तो ये पता ही होगा। तो 90 में थीटा जुड़ा है तो आपका 90 में थीटा जुड़ा है तो दूसरे में जाएगा, दूसरे में साइन कोसेक प्लस होता है, लेकिन ये है कास, तो कास है तो माइनस हो जाएगा। और 90 में टर्निंग होती है तो कास की टर्निंग क्या हो जाएगी, साइन थीटा प्लस। इसमें आइए 180 में से थीटा घटा है तो आपका दूसरे में जाएगा, दूसरे में साइन प्लस होता है, ठीक है, लेकिन 180 में टर्निंग नहीं होती है, कोई दिक्कत नहीं है। यह हो जाएगा साइन हो जाएगा कितना, थीटा। आ यह यहाँ पर देखिए 180 में थीटा जोड़ा है तो तीसरे में जाएगा, तीसरे में साइन माइनस होता है तो माइनस लगा दिए, 180 में टर्निंग नहीं होती है तो साइन का साइन हो जाएगा थीटा। इससे ये कट गया, इससे ये कट गया, बराबर कितना जीरो, ये रहा आंसर, ठीक है। सभी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई ना, यानी कि ये जो है आपका 41 से लेकर के जो है 50 तक के प्रश्नों का सॉल्यूशन रहा। उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों कि आपको जो भी मैं प्रश्नों का सॉल्यूशन आपके जो ये पेपर है इसका जो सॉल्यूशन कराता हूँ आपको अच्छी तरह से समझ में स्टेप बाय स्टेप आता होगा। और हाँ, यदि स्टेप बाय स्टेप समझ में नहीं आता है तो हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताइएगा, ताकि मेरा प्रयास और रहे कि जो भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ आपको उसमें और अच्छी तरह समझाऊँ, ताकि आपका जो है कि सभी कन्फ्यूजन दूर हो जाए। तो दोस्तों अभी तक का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को जाते जाते एक लाइक ज़रूर जो है कि करके जाइएगा, और हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो है कि हमारे साथ जो है कि जुड़ जाइएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि इस टाइप की कभी भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो समय से नोटिफिकेशन आपको पहुंचते रहिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।